नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए सहायक आचार्य परीक्षा पेपर थ्री की तैयारी को लेकर के। तो आपको बताते चले, पेपर थ्री का यहाँ पर जो है बहुत लोगों का सभी का सेंटर पता चल गया है, कब है परीक्षा और किस डेट को परीक्षा देने जाना है। परीक्षा एक ही दिन है। अब आपको यहाँ पर जो भी समय बचा है उसमें बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों का सिर्फ रिपीटेशन करना है, नए प्रश्न तो आपको देखने की अब कोई आवश्यकता रही ही नहीं। अब आपको बता देते हैं कि अभी तक भी आप लोग यदि कोई भी इसमें से जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का प्रश्न पत्र को नहीं देखें तो आपको बता देते हैं यहाँ पर सारे जो एनालिसिस करवाए गए हैं वो आपको जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से प्रश्न पूछे गए हैं। बाजारों किताब से प्रश्न एकदम न के बराबर आ रहा है, लेकिन अभी भी जो समय आपको चार दिन पाँच दिन या कहने का छः दिन बचा हुआ है उसमें आप यहाँ से टेक्स्ट बुक का जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का सारा पीडीएफ नोट्स बना बना हुआ तैयार है। बहुत से लोगों ने लेकर देख लिया है। अगर आप भी अभी तक नहीं देख पाए हैं तो अभी यहाँ से तीन सौ रुपये में परचेज करके पढ़ सकते हैं, जिसके लिए mobile number nine six three one zero five four two two six पर संपर्क कर सकते हैं। और यहाँ से सारे जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का अगर आप चाहिएगा तो देखिए दो दिन में भी उस नोट्स को देख सकते हैं, क्योंकि क्या है चैप्टर वाइज बना हुआ है और वो भी बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम प्रश्न और बहुत ही ज़्यादा प्रश्न जेसीईआरटी से ही आ रहा है। ठीक है, तो आप सभी अभी कभी लेकर के यहाँ से जरूर पढ़ लीजिएगा। अब देखिए हम लोग यहाँ पर चलेंगे, वो तेरह चौदह पंद्रह सोलह जून को जो यहाँ पर पेपर थ्री की परीक्षा होनी है, तो हम यहाँ पर पेपर थ्री का पूर्ण रूप से कंप्लीट आपको करवा रहे हैं। पेपर थ्री देखिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल आपके लिए पेपर थ्री रखेगा, ठीक है, क्योंकि पेपर थ्री में दो सौ प्रश्न है, सामाजिक विज्ञान पचहत्तर प्रश्न है, एक से पाँच शिक्षक के लिए स्पेशल हम आपको बता रहे हैं, सामाजिक विज्ञान में पचहत्तर प्रश्न है, गणित विज्ञान में पचहत्तर प्रश्न है, जीके जीएस में पचास प्रश्न। इसमें से आप किसी पर भी अच्छा पकड़ बना लेते हैं ना तो यहाँ से आपका समझिए कि हंड्रेड परसेंट श्योर है आपका सक्सेस। ठीक है, तो आप सभी अभी कभी यहाँ पर अगर जेसीईआरटी का नोट्स आपके पास है तो कोई बात नहीं है, किताब पढ़ लिए तो बहुत ही अच्छा है। अगर नहीं पढ़ पाए हैं, अभी तक नहीं देख पाए तो आप यहाँ से तीन सौ रुपये में नोट्स परचेज कर लेंगे। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न।
शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया? कालिदास, वाणभट्ट, विशाखाभट्ट या आर्यभट्ट? तो अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया, ये प्रश्न आपका आया हुआ है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अभिज्ञान शाकुंतलम जो है ये कालिदास के द्वारा लिखा गया है। और अभी तक के एग्जाम में आपको हम बता देते हैं, ये अगर आप शिक्षक पात्रता परीक्षा की बात कर रहे हो तो यहाँ पर देखिए यूपी में दो बार इस प्रश्न को रिपीट किया गया है, बिहार में देखिए एक बार इस प्रश्न को रिपीट किया गया है, हरियाणा में दो बार रिपीट किया गया है, और यहाँ पर अगर सीजी की बात करें तो एक बार छत्तीसगढ़ में पूछा गया है। तो देखिए ये पूछे गए प्रश्न कहाँ कहाँ राज्यों में है, लेकिन आपके राज्य के जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है और आपका भी प्रश्न यहाँ से जेसीईआरटी से छपने वाला है। तो आप देखिए यहाँ पर अगर किसी भी प्रकार का प्रैक्टिस सेट लेने की तैयारी कर रहे हैं या अन्य किसी भी चीज़ को लेने की तैयारी कर रहे हैं तो उससे बेस्ट ऑप्शन आपका जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक होगा, और नहीं तो उसका सारा नोट्स आप यहाँ से ले लीजिएगा। क्लास टेन तक का सभी अवेलेबल है, आप यहाँ से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास के द्वारा लिखा गया है।
मेघदूत नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट या आर्यभट्ट? मेघदूत, ठीक है। ये भी प्रश्न आपका जो है ग्यारह बार पूछा गया है शिक्षक पात्रता परीक्षा में। अब तक के शिक्षक पात्रता परीक्षा जितने राज्यों में हुए हैं उसमें ग्यारह बार ये प्रश्न आपका निकल के आया हुआ है। और यह प्रश्न सबसे अधिक जो पूछा गया वो छत्तीसगढ़ टेट में पूछा गया, बिहार टेट में एक बार पूछ दिया गया, उसके साथ आप देखिएगा तो कलकत्ता में भी एक बार पूछा गया और दूसरा आप देखिएगा तो उड़ीसा में भी पूछा गया है, ठीक है। तो इस तरह से मिला करके आप देखिएगा तो हर स्टेट में इस तरह का प्रश्न एक दो बार पूछते जा रहा है। नेक्स्ट प्रश्न आप देखेंगे यहाँ पर, अगला प्रश्न है आपका मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया? तो एक पुस्तक का नाम से छपा हुआ रहेगा, आप सभी देख लीजिएगा। और ये आपको जो है जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक में जो आपको यहाँ पर जो है आपको पुस्तक से संबंधित दिया गया है वहीं से एक प्रश्न रहेगा, बाहर का प्रश्न आपका नहीं रहेगा। तो मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट या आर्यभट्ट, ठीक है। तो मुद्रा राक्षस जो है वो लिखा गया हुआ लिखा हुआ है विशाखा दत्त के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया है? विशाखा दत्त के द्वारा। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। हर्षचरित्र नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? बहुत ही एमबीबीआई प्रश्न और बहुत बार ये प्रश्न पूछा जा रहा है, हर एग्जाम में पूछा जा रहा है, आपके भी एग्जाम में आने वाले हैं। हर्षचरित्र नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो हर्षचरित्र नामक पुस्तक जो लिखा गया है वो वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। हर्षचरित्र किसके द्वारा लिखा गया है? वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। कादम्बरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कादम्बरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विशाखादत्त, वाणभट्ट या आर्यभट्ट, ठीक है। तो कादम्बरी नामक पुस्तक ये भी आपको वीवीआई प्रश्न है, ये भी आपको पांच बार प्रश्न आपको अब तक के शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछ दिया गया है। तो आप यहाँ से अगर शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी करें तो 101% सफलता के लिए आप यहीं पर ज्वाइन करेंगे, दूसरा जगह आपको ज्वाइन करने से कुछ नहीं मिलने वाला है, क्योंकि वहाँ पर आपको जेसीईआरटी का जो है नोट्स अवेलेबल है नहीं और किसी ने बनाया भी नहीं होगा, ठीक है। तो आप सभी यहाँ से लेकर के जरूर एक बार परीक्षा में जाने से पहले अवश्य पढ़ लेंगे। तो कादम्बरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये कादम्बरी जो है वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया पुस्तक है, कादम्बरी वाणभट्ट के द्वारा लिखा गया है। बस इतना ही प्रश्न को यदि आप देख लेते हैं जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का जितना बना हुआ है, तो यहाँ से लगभग प्रश्न आपको एग्जाम में आने की गारंटी रहेगा। पंचतंत्र नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? कालिदास, विष्णु शर्मा, आर्यभट्ट या यहाँ पर दिया गया है आपका विशाखादत्त, ठीक है। तो पंचतंत्र किसके द्वारा लिखा गया था? विष्णु शर्मा के द्वारा लिखा गया पुस्तक है। और ये बहुत ही वीवीआई नहीं एमवीवीआई प्रश्न है जो अब तक यहाँ पर बार बार शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछा गया है और ये ग्यारह बार प्रश्न अभी तक आ चुका है। आप सभी इसको देख लीजिएगा। और विभिन्न राज्यों का भी यहाँ पर प्रश्न पत्र आपको बना हुआ है, उसको भी आप यहाँ पर ज्वाइन करने के बाद आपको सारा कुछ मिलते रहता है और बाकी प्रश्न पत्र को हम इंक्लूड कर दिए हैं।
भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? चंद्रगुप्त, कनिष्क, हर्षवर्धन या समुद्रगुप्त। भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है भारत का नेपोलियन। समुद्रगुप्त के कार्यकाल का वर्णन है प्रयाग प्रशस्ति में, प्रयाग पूर्ण में, प्रयाग कर्म में या कोई नहीं। कहाँ पर इसका समुद्रगुप्त जो है वो जिन समुद्रगुप्त उनके कार्यकलाप का वर्णन किसमें किया गया? तो देखिए हरिसेन के द्वारा प्रयाग प्रशस्ति पत्र के अभिलेख में इसका वर्णन किया गया है। ठीक है, तो हरिसेन के देखिए यहाँ पर नोट्स बनाए हुए हैं, जिसके लिए नोट्स है। हरिसेन के प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त के कार्यकलाप का वर्णन है। तो याद रखिएगा हरिसेन के प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त का क्रियाकलाप का वर्णन है, जिन्होंने विक्रमादित्य की। अगला, विक्रमादित्य की उपाधि किसने धारण किया? चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त या कोई नहीं। विक्रमादित्य की उपाधि किसने धारण किया? ठीक है, तो विक्रमादित्य जो है किसको कहा जाता है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय को यहाँ पर विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता है। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि कौन थे? कालिदास, सूरदास, टोडरमल या अबुल फजल। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि कौन थे? ठीक है, तो देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि जो थे वो आपका कालिदास थे। कालिदास जी जो थे चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि थे। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? एम वी वी आई प्रश्न और एक हज़ार एक बार आने वाला प्रश्न नालंदा विश्वविद्यालय से एकदम दिमाग में बांध लीजिएगा और इसको जरूर याद कर लीजिएगा। यहाँ से एक प्रश्न छपेगा ही छपेगा। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया? नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो है देखिए आपको कुमार गुप्त के द्वारा किया गया था। प्रश्न पूछे गए हैं शिक्षक पात्रता परीक्षा में इक्यावन बारी प्रश्न अब तक आ चुका है। चीनी यात्री ह्वेनसांग किस विश्वविद्यालय में विद्यार्थी था? मगध विश्वविद्यालय, संपूर्णानंद विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय या कोई नहीं। ठीक है, तो चीनी यात्री ह्वेनसांग जो था यह नालंदा विश्वविद्यालय का विद्यार्थी था। हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया? नालंदा, मगध, कनौज या उत्तरी भारत। ठीक है, तो हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी कनौज को बनाया। ठीक, कहाँ बनाया था? कनौज को बनाया था हर्षवर्धन। देखिए हर्षवर्धन से एक प्रश्न आपका निकल के आएगा, इसलिए हर्षवर्धन और चीनी यात्री को एकदम दिमाग बना लीजिएगा। यहाँ से एक प्रश्न आपका आएगा और ये देखिए आपको क्लास सिक्स में दिया गया है और एक्सरसाइज दस जब आप खोलेगा इतिहास तो वहाँ भी आपको मिलेगा। चीनी यात्री ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया? चंद्रगुप्त द्वितीय, हर्षवर्धन, विक्रमादित्य या चाणक्य। ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया। ठीक है, देखिए एक ट्रिक होता है, हवन से हर्ष होता है। हवन से क्या होता है? जब आपके घर में हवन होता है तो हर्ष होता है, खुशी होता है। तो हवन से हर्ष होता है, इसका मतलब हवन का मतलब है देखिए ह्वेनसांग। हवन का मतलब क्या है? ह्वेनसांग। और हर्ष का मतलब है देखिए हर्षवर्धन। यानी ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए उस ट्रिक को हमने लिख दिया है, हवन से हर्ष होता है, हवन से हर्ष होता है। हवन का मतलब ह्वेनसांग और हर्ष का मतलब हर्षवर्धन। यानी ह्वेनसांग जो है किसके शासनकाल में भारत आया? हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। हर्षवर्धन की जीवनी लिखी हुई है किसमें? हर्षनामा में, हर्षचरित्र में, हम सफर में या कोई नहीं? तो हर्षवर्धन की जीवनी किसमें लिखी हुई? तो हर्षवर्धन की जो जीवनी है वो हर्षचरित्र में लिखी गई है। किसमें लिखी गई है? हर्षचरित्र में लिखा गया है। हर्षवर्धन ने किसकी रचना की? हर्षवर्धन ने किसकी रचना की? नागानंद, रत्नावली, प्रियदर्शिका या सभी? तो देखिए हर्षवर्धन के तरफ से ये सभी की रचना की गई थी और ये सभी नाटक थे। नागानंद की रचना भी हर्षवर्धन ने ही की है, रत्नावली की रचना भी हर्षवर्धन ने भी की है, प्रियदर्शिका की भी रचना हर्षवर्धन ने ही किए हैं। तो यह सभी नाटक था।
देखिए अब jharkhand sahayak aachary परीक्षा में जो आपका पेपर थ्री जो सौ प्रश्न होगा उसमें आप परचम लहराना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ से बेस्ट ऑप्शन और नहीं मिलेगा। ठीक है, क्योंकि अभी देखिए जो पेपर वन आपका जो यहाँ पर वन टू फाइव का परीक्षा हुआ उसमें जो आप पचास नंबर का था, ठीक है, वो कितने जो अभी आपका सौ नंबर का वो पचास नंबर का था, उसमें यहाँ पर किसी किसी शिफ्ट में तीस से पैंतीस प्रश्न पचास में यहाँ से मिले हैं, उसी टाइप पर आधारित प्रश्न, और बहुत लोगों ने एग्जाम दे करके आया और सभी ने इस बात को कहा है। तो आप भी अगर पेपर थ्री का एग्जाम देने चाह रहे हैं और आप सिक्स टू एट की परीक्षा तैयारी कर रहे हैं तो आप यहाँ से देखिए तीन सौ रुपये में सारे नोट्स और पीडीएफ यहाँ से परचेज करके एक बार परीक्षा में जाने से पहले अवश्य देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको बहुत अधिक नोट्स भिड़ने की यहाँ पर जो गारंटी रहेगी और सभी चीज़ों को यहाँ पर हमने ट्रिक की साथ साथ वस्तुनिष्ठ सारा प्रश्न करवाया हुआ है उसमें, तो आप सारे नोट्स और पीडीएफ को एक बार परीक्षा में जाने से पहले अवश्य लेकर के पढ़ लीजिएगा यदि आप सिक्स टू एट के शिक्षक हैं और अभी आपकी परीक्षा नहीं हुई है तो। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न।
बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है? ठीक है, बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है आपको पूछा गया। ठीक है, देखिए एक चीज यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दो प्रकार का चूना है। ठीक है, एक को कहेंगे हम बुझा हुआ चूना, क्या कहेंगे? बुझा हुआ चूना, और दूसरे को कहेंगे बिना बुझा हुआ चूना। ठीक है, अब देखिए कहने का मतलब क्या है, आप देखिए अगर कभी दीपावली में देखते होंगे तो घर की आप पुताई करते हैं तो चूना लाते हैं, लाते हैं ना, तो चूना जो होता है वो क्या होता है? बोरा में होता है, बोरा में होता है ना, तो बोरा में ये कैसा होता है? तो बोरा में ये पत्थर टाइप का होता है, होता है। अब क्या करते हैं इसको यहाँ पर देखिए टब में लाते हैं और इसमें पानी रहता है, पानी, और इसमें चूना को क्या करते हैं? गिराते हैं। ठीक है, तो चूना को जब हम गिराएं, जब चूना को गिराएं, अभी ये क्या है, ये बिना बुझा हुआ चूना है, इसमें बुझना नहीं है, इसमें गर्मी चीज़ है। ठीक है, बिना बुझा हुआ चूना है।
अब इसको जल में गिराएंगे तो उसकी आग बुझ जाती है। तो देखते हैं आप कभी भी जल में गिराते होंगे तो उस पर भद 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 आवाज़ करता है, करता है ना, और वाष्पीकरण भी होता है जी। तो ये क्या होता है, उसकी शक्ति जो होती है वो बुझ रही होती है, ठीक है। तो चूना को जब जल में मिला देते हैं तो उसकी शक्ति बुझ जाती है, तो उसको बुझा हुआ चूना कहते हैं। तो बुझा हुआ चूना को जल में मिलाते हैं तो उसको लिखते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये हो गया बुझा हुआ चूना। लेकिन बिना बुझा हुआ चूना कौन है, जो बोरा में है बाजार से ला रहे हैं, वो बिना बुझा हुआ चूना है, तो उसको हम लोग कहते हैं देखिए कैल्शियम ऑक्साइड, इसी को कहते हैं, याद हो गया ना। तो बिना बुझा हुआ चूना कैल्शियम ऑक्साइड जो बोरा में है पत्थर टाइप का है, और बुझा हुआ चूना जिसको नाद में हम चूना को डाल दे उसकी गम-, गर्मी बुझ गई है तो उसको बुझा हुआ चूना कहते हैं, उसमें जल मिला हुआ रहता है, इसलिए C A O H whole two होता है। दोनों का याद रखिएगा, प्रश्न अभी तक ग्यारह बार पूछा गया है, ठीक है। चलिए इसके नीचे आ ही गया, बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है, तो सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड है, यह बिना बुझा हुआ चूना है। सी ए सी ओ थ्री, इसको कैल्शियम कार्बोनेट कहेंगे, जिसको चूना पत्थर या संगमरमर हम लोग कह लेते हैं, ठीक है। और सी ए ओ एच टू, देखिए यहाँ पर जल इसमें मिला हुआ है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जल मिला हुआ है, इसलिए ये बुझा हुआ चूना होगा, ठीक है। तो सी ए ओ एच टू इसका आंसर हो गया। C plus O two C O two किस प्रकार के रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण, देखिए ये जो है विभिन्न प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया आपको पढ़ना है, संयोजन, वियोजन, विस्थापन, द्विस्थापन, ऊष्माक्षेपी, ऊष्माशोषी, ठीक है, यहाँ पर ऑक्सीकरण, अवकरण और रेडॉक्स, इस प्रकार के बहुत सा अभिक्रिया पढ़ना है। तो चलिए पहले हमसे पूछा है कि C plus O two C O two किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है, ठीक है। तो देखिए जब दो तत्व, जब दो तत्व आपस में अभिक्रिया करके एक नए तत्व का निर्माण करेंगे तो इसमें दो गो का संयोजन हो रहा है। क्या हो रहा है, दो गो आपस में मिल करके एक बड़ा तत्व का यौगिक का निर्माण करेंगे तो उसको आपको संयोजन बोलना है। दो को जोड़ करके एगो बड़का बनाएगा तो संयोजन बोलना है, ठीक है, याद हो गया ना। जैसे N two plus O two, अगर हम लिखें एन टू ओ, क्या लिखें एन टू ओ, तो ये दो को मिल करके एक बड़ा यौगिक बना रहा है, ये संयोजन है, ठीक है। C U plus O two C U O बना रहा है, तो इसमें संयोग हो रहा है, इसलिए इसको क्या बोलना है, संयोजन बोलना है। बात समझ गए। तो जिसमें संयोग होगा उसको संयोजन अभिक्रिया हम लोग यहाँ पर कहेंगे, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए अगला है सी एच टू, अगला क्या है, C H two plus two O two C O two plus two H two O plus ऊर्जा, ठीक है। यह किस प्रकार के रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है, ऊष्माक्षेपी, ऊष्मा से <clears throat> शोषी, वियोजन या अभिक्रिया कोई नहीं, ठीक है। देखिए एक चीज याद रखिएगा, कभी-कभी इंडिकेशन में देखिएगा प्लस ऊर्जा और एक होता है माइनस ऊर्जा, दो प्रकार का होता है। तो अभिक्रिया के फलस्वरूप अगर ऊर्जा निकलती है, प्लस मने निकलना और माइनस मने अवशोषण होना। यदि प्लस है तो उसको आप लीजिएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, और माइनस लग गया है तो ऊष्माशोषी अभिक्रिया याद रखिएगा। तो यहाँ प्लस वाला है इसलिए यह ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया में जाएगा। पहचान बना लीजिए, पहचान नहीं बनाइएगा ना तो बहुत बड़ा है यहाँ पर विज्ञान ड्रामा करता है, समझ गए।
तो जिस अभिक्रिया में ऊष्मा ऊर्जा के रूप में निकलती है उससे ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। आपको बता दे रहे हैं जैसे ई आर टी कहीं अगर jharkhand में नौकरी लेना है ना पढ़िएगा ना तो कहीं आपको बढ़िया नंबर नहीं आएगा, मेरिट तो अबे नहीं करेगा, ठीक है। तो जे सी आर टी धुन के जाइएगा, और ना धुन पाए हैं तो नोट्स लेके पढ़ लीजिएगा, सब कोई के बता रहे हैं। अब देखिए जेटेट का भी आगाज हो गया है, जेटेट का, तो जेटेट के लिए जो नहीं किए होंगे जल्दी जल्दी जुड़िएगा, नहीं तो फिर पिछुआ जाइएगा, ठीक है। देखिए श्वसन किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया है, इसका आंसर हम लिखे ऊष्माक्षेपी। क्यों? क्योंकि श्वसन में ऊष्मा हमारे शरीर से निकलती है, निकलती है कि ना निकलती है, तो ऊष्मा निकलती है, इसलिए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र क्या है? प्रश्न ये दो बार पूछा है अभी तक जेएसएससी में। चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र क्या है? सी ए सी ओ थ्री, इसको कहते हैं कैल्शियम कार्बोनेट, इसी को कहते हैं चूना पत्थर, इसी को कहते हैं संगमरमर। याद रखिएगा, चूना पत्थर को C A C O three calcium carbonate, इसी को संगमरमर कहते हैं, ठीक है। अगला है श्वेत श्याम फोटोग्राफी में किसका समीकरण का उपयोग किया जाता है? जो हम लोग फोटोग्राफी करते हैं तो ब्लैक एंड व्हाइट फोटो आता है ना जी, उसमें किसका उपयोग करते हैं, कौन से अभिक्रिया का उपयोग होता है जिससे ब्लैक एंड व्हाइट फोटो आता है? तो देखिए यहाँ पर सिल्वर ब्रोमाइड, सिल्वर ब्रोमाइड जब, जब टूटता है तो ये सिल्वर और ब्रोमीन अलग अलग निकालता है। तो ये सिल्वर ब्रोमाइड यहाँ पर मुख्य रूप से आपको याद रखना है फोटोग्राफी में ना। प्रश्न ये एक बार पूछ दिया था, इसीलिए आपको देखिए बना दिए हैं। अब बनाए हैं तो क्या है, देखिए यहाँ पर एक्सरसाइज वन साइंस क्लास टेन से पूछा है, देखे है ना, टेन से पूछा है। अब कहिएगा कि कहाँ से आ रहा है सर, ऊपर ऊपर पार होता है, ऊपर ऊपर नहीं, आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। यो प्रश्न देखिए तीन बार अभी तक पूछ दिया है, अब बहुत लोगों को गलती होता है। C U O plus H two, C U plus H two O किस प्रकार के रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है? ऑक्सीकरण, अवकरण, रेडॉक्स या कोई नहीं, ठीक है, याद रखिएगा। ऑक्सीकरण किसे कहते हैं? जिसमें ऑक्सीजन का संयोग होता है, जैसे C U plus O two, अगर किसी ने लिखा सी यू ओ और यहाँ क्या हुआ, दो गो तत्व है, ऑक्सीजन इसमें सी यू में जोड़ करके यहाँ पर सी यू ओ बनाया, तो ऑक्सीजन का संयोग हुआ, तो ये ऑक्सीकरण हो गया, ठीक है, ऑक्सीकरण हो गया, जिसमें ऑक्सीजन का वियोग हुआ, अवकरण हो गया। अब कुछ अभिक्रिया देखिए ऐसी होती है कि एक ही अभिक्रिया में ऑक्सीकरण भी हो रहा होता है और अवकरण भी हो रहा होता है, ठीक है, ऑक्सीकरण भी हो रहा होता है और अवकरण भी होता है एक ही अभिक्रिया में, तो उसको हम लोग रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। तो कैसे हो रहा है देखिए, इसमें, इसमें सी यू ओ से सी यू बन रहा है, यानी ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है, ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है, ठीक है, तो ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है, इसलिए कौन सा अभिक्रिया है, अवकरण है। और यहाँ देखिए हाइड्रोजन पहले अकेले था और यहाँ पर ऑक्सीजन जुट रहा है, तो इसमें ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, संयोग हो रहा है, ठीक है। तो इसमें ऑक्सीजन का संयोग ऑक्सीकरण, ऑक्सीजन का वियोग अवकरण, यानी एक ही अभिक्रिया में यदि ऑक्सीकरण भी हो रहा है और अवकरण भी हो रहा है तो ओकरा देखिए हम लोग कहते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। क्या कहते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया। तो किस अभिक्रिया में जाएगा? रेडॉक्स अभिक्रिया में जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो ये रेडॉक्स अभिक्रिया में चला जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, जो नोट्स परचेज किए हैं उनके लिए देखिए इस तरह से बना बनाया हुआ मिलता है, तो आप भी यहाँ से नोट्स परचेज करके एक बार अवश्य पढ़ लीजिए। एग्जाम में जाने से एक दिन पहले भी यदि आप पढ़ते हैं ना तो आपका दो चार दस नंबर बढ़बे करेगा, घटने का कोई बातें नहीं होता है। जितना भी एन सी पढ़ के गए ना, जे सी आर टी, उसको बता रहे बढ़िया एग्जाम जा रहा है। बाकी यहाँ जो हवा हवाई में जो है ना, उनका तो यहाँ पर हलवा बिगड़ा हुआ है, कहीं से मिलिए ना रहा है उनको। अब देखिए यहाँ पर तो सी यू एच टू इसको तो दिखा दिए, चलिए अगला देखिएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए यदि ऑक्सीकरण और अवकरण दोनों अभिक्रियाएं साथ साथ होती है तो उसे रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। यही तो अभिक्रिया है, याद रखिएगा। तो देखिए इसमें बनाया हुआ है, क्या बनाया हुआ है इस तरह से, आपको तो पहले हम बता दिए लेकिन फिर भी नोट से देख लीजिए। Z N O plus C, Z N plus C O, तो जेड एन ओ से जेड एन बनने में ये क्या हो रहा है, ऑक्सीजन का वियोग हो रहा है। ऑक्सीजन जेड एन ओ में अभी ऑक्सीजन था जेड एन के साथ, लेकिन यहाँ जेड एन के साथ ऑक्सीजन नहीं है, तो ऑक्सीजन क्या हुआ, हटा, वियोग हुआ, तो यह अवकरण हुआ। सी से सी ओ बनाए, मतलब सी था अभी सी ओ हो गया, ऑक्सीजन जुटा मैंने ऑक्सीकरण हुआ, यानी इस, इस अभिक्रिया में दोनों चीज हो रहा है, ऑक्सीकरण भी अवकरण भी, इसलिए रेडॉक्स है। ठीक है, क्लियर हो गया ना। चलिए अगला है, लोहे के ऊपर नम या आर्द्र वायु की उपस्थिति में खुला छोड़ देने पर उसके ऊपर एक भूरे रंग की परत जम जाती है, उसको क्या कहते हैं। लोहा के ऊपर जो होता है, देखते हैं आपके घरों में अगर कांटी है या लोहा है, उसको नमी के दिन में, ठंडा के दिन में, बरसात में बाहर छोड़ दीजिए तो उसके ऊपर देखिएगा तो ये लोहा जितना चमक रहा था वो पीला हो गया, पीला हो गया जी। तो इसको क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं देखिए जंग। क्या कहते हैं, जंग कहते हैं ना, रस्ट कहते हैं ना कि अरे लोहा में जंग लग जाएगा, क्या कर दो, तो उसमें पेंट कर दो, कहते हैं ना, तो ये जंग है। जंग का रासायनिक सूत्र है, एक बार नहीं, जंग का रासायनिक सूत्र बता देते, एक बार नहीं पूछा है, एक सौ एक बार पूछा है एकदम, ठीक है। F E three O four, F E H two O, F E two O three into X H two O या कोई नहीं। राइट आंसर सी है, F E two O three into X H two, याद रखिएगा, ठीक है। संक्षारण का उदाहरण है, संक्षारण किसे कहते हैं, लोहे में जंग लगना, चांदी पर काली परत चढ़ना, तांबे पर हरी परत बनना, या सभी। देखिए किसी भी धातु की परत पर, आ, किसी भी धातु पर ऊपरी परत पर किसी भी प्रकार का जंग लगना, वो सभी जो है वो जंग लगता है तो उसको यदि हम ठोकते हैं तो वहाँ से क्या होता है, झर जाता है, यानी संक्षारित होता है, तो उसको संक्षारण कहते हैं। क्या कहते हैं, तो इसमें इसका राइट आंसर सभी हो जाएगा, राइट आंसर सभी हो जाएगा, ठीक है। चिप्स बनाने वाले चिप्स की थैली में कौन सा गैस भरा हुआ रहता है, अभी तक इक्कीस बार ही प्रश्न पूछा है। जितना भी आप चिप्स खाते हैं, कुरकुरे खाते हैं, लेज खाते हैं, पैकेट पैकेटवा लगता है कि बड़ी बढ़न है, और ओकरा जब खोलते हैं तो चार गो चिप्स निकलता है, तो जो बढ़न लग रहा है तो उसमें कौन सा गैस भरल था। अब मान लीजिए कि आप ऐसे अगर चिप्स को रख दीजिएगा तो कल रखिएगा तो परसों खराब हो जाएगा, लेकिन वो चार चार महीना छः छः महीना चलता है तो उसमें का का चीज़ से भरा हुआ रहता है कि उसको खराबी नहीं होता है। तो उसी चिप्स की थैली में भरा हुआ रहता है का चीज़, नाइट्रोजन गैस, याद रखिएगा नाइट्रोजन गैस भरा हुआ रहता है, जिसके कारण यह जो है बिल्कुल अच्छा रहता है। बहुत बार पूछा हुआ है कि थैली में क्या होता है नाइट्रोजन, ठीक है।
देखिए पेपर थ्री में जो है ना आपका हूबहू देखिए एकदम जे सी आर टी से लाइन बाय लाइन प्रश्न पूछा जा रहा है, इसको आप एकदम मान लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि अभी इसके पहले यहाँ पर एग्जाम हुआ आपको वन टू फाइव का, तो हूबहू आपका सिक्स टू टेन तक का यदि आप कंप्लीट देख ले रहे हैं तो पेपर थ्री का जो सौ प्रश्न है ना उसमें देखिए आपको सत्तर से अस्सी प्रश्न पकड़ाने में कोई दिक्कत नहीं है। तो आप सारा चीज़ यहाँ पर सारा चीज़ बना हुआ है, आपको jharkhand जीके भी है, उसके साथ आपका यहाँ पर रीजनिंग भी है, मैथ्स भी है, सारा चीज़ जो है उससे मिलता जुलता हुआ प्रश्न आ रहा है। तो आप पेपर थ्री के लिए हंड्रेड परसेंट यहाँ से नोट्स परचेज करके ज़रूर पढ़ लीजिएगा। चलिए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न।
प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ? एक हजार एक बारी प्रश्न अब तक के एग्जाम में सभी सेंट्रल और स्टेट मिला के देखिएगा तो पूछ दिया गया है, ठीक है। तो देखिए इसके लिए इसके पहले भी वीडियो दे दिया गया है, ट्रिकी और पूरा नोट्स भी दे दिया गया है, लेकिन यहाँ पर एक बार हम लोग ऑब्जेक्टिव को करेंगे। तो किस शासक के शासनकाल में हुआ? तो देखिए चार बौद्ध संगतियाँ हुई थी और चारों जिस शासक के शासनकाल में हुआ उसके लिए यहाँ पर याद आप रख लीजिएगा, ठीक है। तो उसके लिए ट्रिक था, देखिए आज का शासक कौन, आज का शासक कौन, एकदम इससे जो है आपको यहाँ पर कंप्लीट याद हो जाएगा कि प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ, द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ और चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ, ठीक है। तो देखिए आज का मतलब है यहाँ पर अजात शत्रु, आज का मतलब अजात शत्रु, का का मतलब है देखिए काला शोक, का का मतलब काला शोक, और शासक अशोक को कहा जाता है तो शासक का उपाधि अशोक को, और कौ कौन में कौ से देखिए कनिष्क, क्या है कनिष्क, यानी पहला, ये पहला बार है अजात शत्रु, तो प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन के समय शासक जो थे अजात शत्रु थे। दूसरा था का से काला शोक, तो द्वितीय बौद्ध संगति के आयोजन का शासक काला शोक थे ना, और शासक, शासक यानी शासक माने यहाँ पर अशोक, तो तृतीय बौद्ध संगति तीसरा नंबर पर है, तो तृतीय बौद्ध संगति का शासक अशोक थे, और कौन का मतलब कस होता है कनिष्क, तृतीय बौद्ध संगति का यहाँ पर कौन हुए कनिष्क हुए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो इसमें पूछा गया था कि प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ, यही आपसे पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अजात शत्रु, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? देखिए अब यहाँ पर स्थान की बात आ रहा है, ठीक है। तो स्थान के लिए एक ट्रिक याद रख लीजिएगा, स्थान मतलब कैसे रहते हैं लोग, तो देखिए यहाँ पर याद रखिएगा गृह में साली, गृह में साली, साली कहाँ, साली का रहने का स्थान गृह है, और पुत्र वन में, पुत्र वन में, और पुत्र कहाँ रहता है वन में, यानी पुलिस में है तो वो वन में रहता है, ठीक है।
तो गृह का मतलब देखिए राजगृह, राजगृह। और यहाँ पर शाली का मतलब है देखिए वैशाली, शाली का मतलब क्या है? वैशाली। और पुत्र का मतलब है पाटलिपुत्र और वन का मतलब है कुंडल वन, ठीक है। तब द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन जो है यहाँ पर आपका स्थान पर किया गया वो था आपका देखिए तो प्रथम है राजगिरी और द्वितीय है वैशाली, ठीक है। तो प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन जो है राजगृह में किया गया और द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन वैशाली में किया गया। इसका राइट आंसर वैशाली हो जाएगा, आंसर बी होगा, ठीक है। प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो अभी आपको दिखाया था स्थान के लिए, यहाँ पर याद रखिएगा गृह में शाली और पुत्र वन में। तो ये गृह पहला है राजगृह, दूसरा है ये शाली, दूसरा है जिसको लोग वैशाली कहते हैं, तो वैशाली हो जाएगा। और तीसरा देखेंगे तो पुत्र, पुत्र से पाटलिपुत्र। तो यहाँ पूछा है प्रथम बौद्ध संगति, तो प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यहाँ पर गृह यानी राजगृह में किया गया। कहाँ किया गया? राजगृह में किया गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? यही था ना, गृह में शाली, गृह में शाली और पुत्र वन में। तो गृह से मतलब राजगृह, शाली का मतलब वैशाली, पुत्र का मतलब पाटलिपुत्र और वन का मतलब कुंडल वन। तो राजगृह पहला बौद्ध संगति का आयोजन स्थल, वैशाली दूसरा बौद्ध संगति का आयोजन स्थान और पुत्र का मतलब पाटलिपुत्र तो तीसरा बौद्ध संगति का आयोजन स्थल। तो यही तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर या आयोजन स्थल पूछा गया है, तो पाटलिपुत्र होगा। राइट आंसर इसका सी हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए हम सारा नोट्स, सारा पीडीएफ, सारा वीडियो बना के रखे हुए हैं। आप सभी यहाँ से परचेज करके इंपॉर्टेंट प्रश्नों का नोट्स और पीडीएफ पढ़ सकते हैं और 101% यहाँ से प्रश्न छपेगा, ठीक है। द्वितीय बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? द्वितीय बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? ठीक है, तो देखिए इसके लिए है महामुनि ना, महामुनि मोगली आए वसुमित्र के पास, ठीक है। तो यहाँ पर महाकश्यप हो जाएगा और मोगली पुत्तिसम हो जाएगा ना, तो और सर्वकामनी हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर इसका जो है बी हो जाएगा, ठीक है। महामिनी ना, तो महामिनी मोगली, महामिनी ये था, तो महामिनी से महा से हो गया महाकश्यप और मिनी से हो गया सर्वकामनी। तो ये प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष थे। इसका भी ट्रिक याद रख लीजिएगा बौद्ध संगति के अध्यक्ष का। तो प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन हुए? महामिनी हो गए। और दूसरा कौन हो गए? सर्वकामिनी हो गए। तो यहाँ पर द्वितीय बौद्ध संगति का अध्यक्ष पूछा गया था, तो ये हो जाएगा सर्वकामिनी, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला, प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? अभी बताए थे बौद्ध अध्यक्ष का नाम रखने के लिए महामिनी ना, महामिनी मोगली
मोगली पुत्तिसम पुत्र के पास आए, ठीक है। तो महा से महाकश्यप, मिनी से सार्वगुणी और मोगली से मोगली पुत्तिसम और सर्वकामिनी ना। तो महाकश्यप प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन हुए? महाकश्यप हो गए, ठीक है, राइट आंसर ये होगा। बुद्ध के मृत्यु का प्रतीक चिन्ह क्या है? बुद्ध के मृत्यु का प्रतीक चिन्ह क्या है? कमल, घोड़ा, पद चिन्ह या स्तूप, ठीक है। देखिए इसके लिए भी बुद्ध के मृत्यु का प्रतीक चिन्ह या बुद्ध का प्रतीक चिन्ह के लिए भी ट्रिक दे दिए हैं। जन्मे कमलेश, क्या ट्रिक था? जन्मे कमलेश, त्यागे घोड़ा, पद निर्वाण चिन्ह और मृत्यु स्तूप, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जन्म का प्रतीक, जन्मे कमलेश, जन्म का प्रतीक कमल और साढ़ है, जन्म का प्रतीक कमल और साढ़ है। त्याग दिए घोड़ा, तो त्याग का प्रतीक क्या है? घोड़ा। मृत्यु पद चिन्ह मृत्यु, पद चिन्ह मृत्यु है, निर्वाण पदे चिन्ह है और मृत्यु स्तूप, यानी मृत्यु का प्रतीक क्या है? स्तूप है। जैसे किसी व्यक्ति मृत्यु हो जाता है तो क्या लगाते हैं हम लोग? कुलबुद लगाते हैं, उसी को स्तूप यहाँ पर कहते हैं, तो स्तूप हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है <clears throat> बुद्ध के जन्म का प्रतीक चिन्ह क्या है? बुद्ध के जन्म का प्रतीक चिन्ह क्या है? तभी बताए थे जन्मे कमलेश, याद रखिएगा। कौन जन्मे? कमलेश ना। तो जन्म का प्रतीक है कमलेश का मतलब कमल और स का मतलब साढ़, दो चीज है। तो जन्म का प्रतीक कमल और साढ़ है। अगर केवल कमल दिया है तो कमल भी ले सकते हैं, साढ़ दिया है तो साढ़ भी दे सकते हैं, ठीक है। तो जन्म का प्रतीक कमल एवं साढ़ है। तो यहाँ पर देखिए कमल केवल आंसर था, इसलिए इसका राइट आंसर कमल हो जाएगा। त्यागे घोड़ा, अभी देखे थे जन्मे कमलेश त्यागे घोड़ा, त्यागे घोड़ा मतलब त्याग का प्रतीक क्या चीज है? घोड़ा, त्याग का प्रतीक, ठीक है। तो बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक चिन्ह क्या हो गया? घोड़ा। जन्मे कमलेश त्यागे घोड़ा, घोड़ा हो गया। बुद्ध के निर्वाण का प्रतीक चिन्ह क्या है ना? बुद्ध के निर्वाण का प्रतीक चिन्ह क्या है? तो जन्मे कमलेश, जन्मे कमलेश त्यागे घोड़ा, पद निर्वाण चिन्ह, मृत्यु स्तूप। यानी निर्वाण का प्रतीक वे पैर से चल करके पेड़ के नीचे किए थे तो उसका प्रतीक हो जाएगा पद चिन्ह। क्या हो जाएगा? पद चिन्ह। स्तूप किसका प्रतीक है? मृत्यु का। द्वितीय बौद्ध संगति के आयोजन के शासक के शासनकाल में हुआ। देखिए यहाँ पर शासक आ गया, तो शासक के लिए हम आपको क्या बताए थे? आज का शासक कौन, ठीक है। तो आज से अजातशत्रु, का से कालाशोक, शासक से अशोक। तो द्वितीय बौद्ध संगति, तो अजातशत्रु पहला बौद्ध संगति के शासक और कालाशोक द्वितीय बौद्ध संगति के शासक। तो कालाशोक होगा, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? बी हो जाएगा। चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो देखिए स्थान के लिए आपको दिया गया है, तो स्थान के लिए बताए थे क्या चीज, कैसे रहते हैं लोग? तो गृह में साली रहती है और पुत्र कहाँ रहता है? वन में। पुत्र कहाँ रहता है? वन में। गृह का मतलब हो गया राजगिरी और साली का मतलब हो गया वैशाली। तो प्रथम बौद्ध संगति के आयोजन का शासक कौन थे?
आ, कौन थे यहाँ पर? यहाँ पर शासक यहाँ पर कौन था? तो किस स्थान पर किया गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपका हो गया राजगिरी। और यहाँ पर दूसरा कौन है? दूसरा किस स्थान पर किया गया? वैशाली, तीसरा पाटलिपुत्र और चौथा कुंडलवन। तो यहाँ पूछा है चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन किस स्थान पर किया गया? तो चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन जो है वो आपको गृह वैशाली पुत्रवन में यानी कुंडल वन में किया गया, ठीक है। कुंडल वन में किया गया, राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ? शासक के शासनकाल में हुआ, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग ठीक रहते शासक के लिए आज का शासक कौन? पहला अजातशत्रु, दूसरा कालाशोक और शासक का मतलब अशोक और चौथा कनिष्क, ठीक है। तो यहाँ पूछा चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन तो कनिष्क के शासनकाल, उस उस समय किसके शासनकाल में हुआ? कनिष्क के शासनकाल में हुआ, राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किस शासक के शासनकाल में हुआ? देखिए यहाँ पर किस शासक, शासक के लिए याद रखना है आज का शासक कौन? तो प्रथम के लिए अजातशत्रु, दूसरा के लिए कालाशोक, शासक के लिए अशोक और कौन का मतलब कनिष्क। तो तृतीय पूछा है तो तृतीय आज का शासक तो अशोक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अशोक हो जाएगा। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा, ठीक है। देखिए हम सूत्र से यहाँ पर सारे चीज़ों को बना दे रहे हैं, आप भी बना लीजिएगा। और इसी तरह का अगर आपको सारा वीडियो पीडीएफ और मटेरियल चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।